आज की जो मेरी recipe है सेवई से इतनी मज़ेदार और इतनी टेस्टी नाश्था recipe है आप इसके fan हो जाने वाले हैं बहुत ही healthy बहुत ही टेस्टी और इसके साथ quick and easy recipe है तो guys welcome back to my channel Our Foodie Mom मैं आपकी host और दोस ने थी कहां सी तो चली बिना देर के उनारा शुक्रते पर इससे पहले एक छोटा सा request है अगर आपको मेरा वीडियो अचे लगी तो like, share and subscribe ज़रू करेगा तो चली बिना देर के उनारा शुक्रते लेट्स टार्ट यहां पर मैंने एक कटोरी के करीब यहां पर पूरा एक कटोरी यानि यह थोड़ा सा बड़ा है मीडियम से थोड़ा सा बड़ा है उसके करीब मैंने यह भुना हुआ सेवई लिया है लगाईसी भुना हुआ है लेकिन फिर भी हमें क्या करना है कि इसको एक प्लेट में ट्रांसफर कर देना है इस तरह से देखे कितने अच्छे से भुन गया है अब हमें क्या करना है कि उसी पैन में मैंने यहां पर एक चमच से दो चमच के करीब हमें ओल ले लेना है आप यह जो रेसिपी है डालेक्ली घी में भी बना सकते हैं काफी पार्ट में अलग कर दिया है इसको भी डाल दें यह मैंने लगभग 10 से 12 काजू लिया है इसको भी जरूर डाले अगर आप काजू नहीं यूज़ करना चाहते हैं इसके जगह आप कच्छे मुमफली का यूज़ कर सकते हैं और यहां पर दो मैंने लाहरी मिर्च ली है यह सा लाल हो गया है लेकिन देखने में काफी अच्छा लगता है इसलिए मैंने यहां पर दो लाल मिर्च के करीब डाला है यहां पर और इसके बाद इसको अच्छे से भून ले अगर आप बच्चों के लिए बना रहे तो यह हरी मिर्च का यूस ना करें यहां पर एक द्यान रहे यह कच्छा आलू यह पकाव आलू नहीं है तो अब हम क्या करना है कि हमसे पहले अलू को डाल देना है आलू को डालने के बाद यहां पर हम स्वाद अनुसा नमक डाल देंगे ताकि आलू और गाजर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो मीडियम टू लो फ्ले में लो फ्ले में हमें काफी अच्छे से इने भूनना है ताकि हमारा जो स्वाद है ना इसका सेवयों का वो बिल्कुल दुगना हो जाता है इसके बाद यहां 10-12 कड़ी पते लेने हैं और उसको भी जरूर डालते बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है मीडियम टू लो फ्ले मे हमें काफी अच्छे से इसे कम से कम 90% हमें यह आलू को कुक करना है तो मीडियम टू लो फ्ले में इसे काफी अच्छे से आप इसे कुक कर ले बीच बीच में इस तरह से थोड़ा सा चलाते रहे 5-7 मिनिट में यह आलू काफी अच्छे से कुक हो जाता है कोई दिक्कत नही खुक हो चुका है कि यहाँ पर मैंने जो इसमें डाल देना है और डालने के बात एक पर इसको अच्छे से लिया है, और मैंने एकको मिक्स देना है कि तरह serum, यहाँ पर अच्छे से लिया तो पानि करीब यहां पर मैंने पानी डाला है और इनको काफी अच्छे से मिक्स कर दे मिक्स करने के बाद अब हम इसे कवर करके काफी अच्छे से हमें कुक करना है पर उससे पहले बिल्कुल एक तिहाई चमचे करीब हल्दी जरूर डाले काफी अच्छा कलर आता है हल्दी जरूर डा ही आठी तो आप देख सकते हैं बीजों मैंने एक बार ही बार हीला मैं चेक कर रही हूँ यह काफी अच्छ ऑल दे ACC पकूर में वह सूपह नगरा वह मुझा हुए लिए मेरे मारे अजित जी से फैल ना पर एक बड़ जाए हो कारीजै आठा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका जो इन्हेंस होता है और जो सेवई का जो कलर है जो देखने में बहुत ही खुबसुरत लगता है एकदम चम्कीला सा हमारा जो सेवई ये बनके तयार हो जाई दो मिन के करीब घी डालके इसको छोड़ दे ताकि अच्छे से इसमें बहुत ही टेस्टी बनता है बिलकुल खिला खिला रेसिपी है और इसमें जो सीक्रिट मैंने एक चमच घी डाला है वह ज़रूर डाले गाइस इससे जो आपके सेवया काफी इन्हेंस होता है टेस्ट में भी और इसको यह देख सकते हैं कि काफी यह मतलब शाइनी वाला बनता है और परफेक्ट मील है आप इसको जरूर ट्राय करना गाइस मेरे कहने पर वीडियो अच्छे लगे च्छोटा सा लाइक जरू दीजिए अगर मेरे चैनल पर नहीं चुले से सब्सक्राइब करना रहे हैं मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ तब तक मुझे विदा अथा जिए्य food दीजिए झाइब आ आ आ HAR dale जो इंचे जयाओ मेरे करना दें जह की लाइक्ट भ मैरे के स는नल पर खेंग, ज greet पक्याम, घ番 के सब्सक्राइब करना हैं मिलते हैं मिलते हैं।